हेलो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी चीज़ बताऊंगा जो कि इंग्लिश पढ़ने के लिए बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस है, बहुत ही अच्छा तरीका है और यह साथ ही हमारे इंग्लिश समझने और इंग्लिश बोलने में भी बहुत ही मददगार साबित होगी। ये हमें इंग्लिश बोलने और इंग्लिश को समझने में बहुत ही अधिक सहायता करेगी, हेल्प हेल्पफुल होगी और साथ ही आप इसका उपयोग इंग्लिश पढ़ने में भी कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है और आप बहुत ही जल्दी इससे अपने इंग्लिश पढ़ने की क्षमता को, समझने की क्षमता को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो आइए देखिए वह तरीका क्या है। तो सबसे पहले अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर हम चालू करेंगे। ये प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर पर हम क्लिक करेंगे। प्ले स्टोर ओपन हो गया। अब इसमें हम ऊपर टाइप करेंगे Google Translate. Google Translate type किया, देखो आइकॉन आ गया, वहीं पर अब हम क्लिक करेंगे। अब देखिए जहाँ पर ओपन लिखा हुआ आ रहा है वहाँ पर यदि आपके इसमें अपडेट लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब ये है कि आपके मोबाइल में गूगल ट्रांसलेट है और आपको उसे अपडेट करना है। तो आप उसे अपडेट पर क्लिक कर दीजिए तो गूगल ट्रांसलेट आपका अपडेट हो जाएगा। और जिसके इसमें इंस्टॉल लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब यह है कि आपके मोबाइल में इंस्टॉल ये गूगल ट्रांसलेट नहीं है, तो इंस्टॉल पर इंस्टॉल पर क्लिक करें तो और एक्सेप्ट करें तो गूगल ट्रांसलेट आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ ओपन लिखा हुआ आएगा तो हम गूगल ट्रांसलेट को ओपन कर लेंगे। गूगल ट्रांसलेट अब ओपन हो गया है हमारे मोबाइल में। अब इसके बाद जो लेफ्ट कॉर्नर में ऊपर तीन बिंदु दिख, तीन लाइनें दिख रही है, उस पर हम क्लिक करेंगे। अब नीचे जो सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है आपको, उस सेटिंग पर हम क्लिक करेंगे।
अब टेप टू ट्रांसलेट जो फर्स्ट नंबर का ऑप्शन है उस पर हम क्लिक करेंगे। अब इनेबल, जो इनेबल लिखा हुआ है जिसमें मेरे ऊपर जो नीला दिख रहा है उसको हम यदि नीला नहीं है तो नीला कर देंगे, इस प्रकार से उसको अनेबल कर देंगे या उसको चालू कर देंगे। अब गूगल ट्रांसलेट को आप बंद कर दीजिए, प्ले स्टोर के भी बंद कर दीजिए। अब हम चालू करेंगे अपने मोबाइल में गूगल क्रोम। अब अपने मोबाइल में आप गूगल क्रोम चालू कर लीजिए। देखिए नहीं पता है तो ये गए, ये क्रोम जो दिख रहा है आपका ये आइकॉन, ये गूगल क्रोम है, इसी को अब हम क्लिक करके चालू करेंगे। तो जैसे मैंने कहा था कि रीडिंग के लिए न्यूज़ की प्रैक्टिस सब, न्यूज़ सबसे अच्छी होती है रीडिंग करने के लिए। सीधा सीधा मटेरियल होता है और सब चीज़ों से रिलेटेड, अलग-अलग चीज़ों से रिलेटेड हमें पास न्यूज़ होती है जिसमें अलग-अलग शब्द, नए-नए शब्द होते हैं करेंट के, जो कि हमें समझने में हमारी अवेयरनेस को भी बढ़ाते हैं और इंग्लिश रीडिंग को भी इम्प्रूव करते हैं। तो इसमें हम दिख रहा है हमें कि यहाँ पर नीचे न्यूज़ है, दिख रही है आपको बहुत सारी। तो उसमें से आप कोई भी एक न्यूज़ चालू कर लेंगे। तो इसमें देखिए एक न्यूज़ दिख रही है कि chocolate brown the colour of the new rupees ten notes be. तो कोई भी न्यूज़ जो हमें पढ़ना है उस पर हम क्लिक कर लेंगे। अब ये न्यूज़ ओपन हो गई है। अब इसमें नीचे जो मैटर लिखा हुआ है इसको हम कैसे पढ़ें, तो इसे हमें सेलेक्ट करना है। ये जो कंटेंट जो लिखा हुआ है उसे हमें सेलेक्ट करना है। हम इसे सेलेक्ट करने के लिए कुछ सेकंड के लिए उंगली टच करके रखेंगे और फिर उठा लेंगे। तो देखिए ये ऐसे निशान बन गया। तो जो दो बिंदु दिख रही है उससे हम स्टार्टिंग और एंड पॉइंट उसको ऊपर नीचे से सरका के सेलेक्ट करेंगे। तो ऐसे मैंने एक पैराग्राफ सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट कर लिया है मैंने एक पैराग्राफ। अब जो यहाँ जो ऊपर की तरफ जो दो ऐसे बॉक्स दिख रही है, एक बॉक्स और उसके ऊपर एक लाइन, वो है कॉपी का ऑप्शन, जो शेयर के ऑप्शन के बगल में एक पूरा बॉक्स और उसके साइड में जो लाइन दिख रही है वो है कॉपी का ऑप्शन। उससे हम क्लिक करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा। जैसे हम कॉपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो देखिए एक कॉर्नर में आपको गूगल ट्रांसलेट का आइकॉन दिख रहा होगा।
उस पर अब हम क्लिक करेंगे। तो गूगल ट्रांसलेट का ऑप्शन चले गया क्योंकि टाइम हो गया मेरे क्लिक करने पे। तो मैं फिर से इसको कॉपी करता हूँ। देखिए फिर से कॉपी करके देखते हैं हम। ये पैरा मैंने कॉपी किया, वो सेलेक्ट किया। अब ये कॉपी के बटन पे क्लिक किया, जैसे किया गूगल ट्रांसलेट क्लिक हुआ और गूगल ट्रांसलेट पर मैंने क्लिक कर दिया। तो गूगल ट्रांसलेट अब चालू हो रहा है। तो देखिए तो देखिए ये गूगल ट्रांसलेट चालू हो गया। अब इसमें आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लिखा हुआ मिल रहा है पूरे पैरे में। तो देखिए ऊपर नीचे हम कर सकते हैं इसको, लाइन को। इसमें आपको ऊपर इंग्लिश में और नीचे उसका हिंदी में अनुवाद देखने को मिल रहा है। तो इंग्लिश जहाँ पर लिखा हुआ है वहाँ पर साइड में एक स्पीकर का आइकॉन भी है, निशान भी है, उस पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए वो गूगल ट्रांसलेट हमें पूरा इंग्लिश रीडिंग करके बताएगा। तो आपको सुनना है उसे और फिर दोबारा आपको पढ़ना है। वो मैंने क्लिक कर दिया है, लोड हो रहा है।
After the big Indian notes, now it's time for 10 rupee note to get a new makeover. According to reports, the Reserve Bank of India is all set to issue new 10 rupees notes under the Mahatma Gandhi series with chocolate brown color as the base.
तो प्रोनाउंसिएशन भी लगभग ठीक था, हमें समझ में आ जाता है कि कौन से वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन है। जब वो रीडिंग करता है गूगल ट्रांसलेट तो हमें इसे मिलाना है। हम इसका हिंदी में भी अनुवाद देख सकते हैं, तो उसके लिए हिंदी जहाँ लिखा है उसके साइड में स्पीकर वाले बटन पर हम क्लिक करेंगे तो पूरा उसका हिंदी उच्चारण हमें अर्थ बताएंगे।
बड़े भारतीय नोटों के बाद अब यह एक नया बदलाव लाने के लिए दस रुपए का नोट के लिए समय है। रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय रिजर्व बैंक आधारभूत आधार के रूप में चॉकलेट ब्राउन रंग के साथ महात्मा गांधी श्रृंखला के तहत दस रुपए के नए नोट जारी करने के लिए तैयार है।
तो देखिए इसने हमें रीडिंग करके भी बता दिया, अर्थ सहित भी। तो एक तरीका ये है सिंपल, डायरेक्ट यहाँ से आपका गूगल ट्रांसलेट ओपन हो जाएगा। अब इसको बंद कर दीजिए। तो आप छोटी-छोटी चार पांच लाइनें के साथ प्रैक्टिस कीजिए, या फिर एक तरीका ये है, इसमें थोड़ी सी आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ये मैंने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद कॉपी पर क्लिक किया। कॉपी पर क्लिक करने के बाद मैंने इसको गूगल ट्रांसलेट में वो मैं न क्लिक करके, यदि आपको ऑप्शन नहीं करना है तो अपने मोबाइल में गूगल ट्रांसलेट जहाँ पर भी है उसको हम चालू कर लेंगे। ये गूगल ट्रांसलेट मैंने चालू कर लिया। वहाँ से गूगल ब्राउज़र से मैंने कॉपी कंटेंट कर कंटेंट्स जो भी है न्यूज़ वो कॉपी कर ली है। अब गूगल ट्रांसलेट मैंने ओपन कर लिया है। अब इंग्लिश हिंदी हमारी पहले से सेट है, हम पहले भी इसका यूज़ कर चुके हैं। अब मैं इस पर क्लिक करके रखूँगा। पेस्ट का ऑप्शन आया तो मैंने छोड़ दिया उंगली। अब मैं पेस्ट पे क्लिक करूँगा तो जो मेरा कंटेंट कॉपी था वो यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। हम्म, एक बार फिर से पेस्ट करना पड़ेगा। क्लिक करके रखा, पेस्ट का ऑप्शन आया और मैंने क्लिक कर दिया। तो देखिए अब मैं इस पर एरो पे क्लिक कर दूँगा तो ये पूरा आपको दिख रहा है, ऊपर इंग्लिश में और नीचे हिंदी में। तो इसका भी वही तरीका है, इसमें थोड़ा सा बड़ा दिखता है और वहाँ पर थोड़ा सा छोटा दिखता है। अब इसे इंग्लिश में क्या लिखा है उसे सुनने के लिए हम ऊपर माइक पर क्लिक करेंगे, ये स्पीकर पर। थोड़ा स्लो चल रहा है जियो, क्या करें।
According to News 18, around 1 billion pieces of the new 10 rupee note has already been printed by the Apex Bank. Last week itself the new design was approved by the government, the report further said. The old 10 rupees note was last redesigned in 2005.
तो देखिए आपको गूगल ट्रांसलेट में पूरा रीड करके बताया। अब आपको आपने ध्यान से सुना होगा और मिलाया भी होगा। अब आपको उसे रीड करना है, तो बार-बार यही करें, सुने, रीड करें और एक बार रीड कर ले पूरा तो आप दूसरा पैराग्राफ कॉपी पेस्ट करके उसे रीड कर सकते हैं। यदि आप इसे हिंदी में भी जानना चाहते हैं तो नीचे हिंदी में भी लिखा हुआ है। पढ़ना नहीं चाहते हैं तो सिंपली स्पीकर पर क्लिक करें, आपको पढ़ के भी बता देगा। ज़्यादा मेहनत करने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
न्यूज़ 18 के अनुसार नए दस रुपए का नोट के लगभग एक अरब टुकड़े पहले ही शीर्ष बैंक द्वारा मुद्रित किए जा चुके हैं। पिछले हफ्ते ही सरकार ने नए डिजाइन को मंजूरी दे दी थी। रिपोर्ट ने आगे कहा, पुराने दस रुपए का नोट आखिरी बार 2005 में बदल दिया गया था।
सो, हमें समझने में भी बहुत ही हेल्पफुल होगा गूगल ट्रांसलेट और रीडिंग में भी स्पोकन इंग्लिश या इंग्लिश बोलना सीखने के लिए भी समझने के लिए भी गूगल ट्रांसलेट ये बहुत उपयोगी है। तो आप इसका इस तरीके से भी उपयोग कर सकते हैं गूगल ट्रांसलेट का। और कुछ बारे इसके बारे में मैं पहले भी बता चुका हूँ। सो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.